चलिए स्टूडेंट, आज फिर एक शानदार वीडियो के साथ मैं सुनील आपका स्वागत करता हूं हमारे प्यारे से यूट्यूब चैनल edumania पे, वेयर लर्निंग बिगिंस। और आज का हमारा एक शानदार और जबरदस्त टॉपिक है, क्या है? जीरोज और उसके किसके क्वाड्रेटिक इक्वेशन के कोफिशिएंट के बीच में रिलेशन। हम बहुत अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। पहले तो ये देख लेते हैं कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती क्या है। बात किसकी स्टार्ट हुई है? क्वाड्रेटिक इक्वेशन की। क्वाड्रेटिक इक्वेशन, पहले तो जी इक्वेशन क्या होगी? इक्वेशन का मतलब इक्वल टू, मतलब जिसमें इक्वल टू का साइन हो उसको हम क्या कहेंगे जी? इसको उसको उसको कहेंगे हम इक्वेशन। अब वो इक्वेशन कैसी भी हो सकती है, ऐसे भी हो सकती है कि five x is equal to ten. वो इक्वेशन ऐसी भी हो सकती है कि five x square is equal to fifty. वो इक्वेशन ऐसी भी हो सकती है कि x की power three is equal to x plus nine. वो इक्वेशन कैसी भी हो सकती है। बस इक्वेशन का मतलब क्या है? इक्वेशन का मतलब क्या है? इक्वेशन का मतलब है इक्वल टू का निशान होना चाहिए। पिछली वीडियो में हमने डिस्कस किया था, पिछली वीडियो में हमने डिस्कस किया था, क्या डिस्कस किया था? डिग्री। क्या डिस्कस किया था? डिग्री। डिग्री का मतलब क्या था वहां पे? डिग्री का मतलब था highest power of variable, sorry variable. Degree का मतलब क्या था जी? डिग्री का मतलब था हाईएस्ट पावर ऑफ वेरिएबल। और वेरिएबल क्या था? वेरिएबल ये है, ये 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 क्या है जी? ये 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 क्या है? वेरिएबल। वेरी प्लस एबल हमने डिस्कस कर लिया है। तो जिसकी डिग्री जितनी थी उससे हमें क्या पता लग रहा था? हमें दो बातें पता थी जी, दो बातें पता लग रही थी। देखते हैं, चलो ये लिखते हैं। अगर डिग्री एक, दो, और जनरली हम यहां तक पढ़ेंगे, मेन हमारा फोकस होता है इस चैप्टर में और अपने फोर्थ चैप्टर में हम सेकंड डिग्री की इक्वेशन पढ़ेंगे। दो बातें पता लगती हैं। इसका नेम, नेम क्या होगा, इसको बोलते हैं हम, अगर डिग्री एक है तो उसको क्या बोलेंगे? लीनियर। अगर डिग्री दो है तो उसको क्या बोलेंगे? क्वाड्रेटिक। अगर तीन है तो उसको क्या बोलेंगे? क्यूबिक। दूसरी बात क्या थी? जीरोज। जीरोज क्या बता रहे हैं आपको? जीरोज क्या बता रहे हैं? जीरोज हमें बता रहे हैं, जीरोज है क्या? पहले तो जीरोज हैं कि ऐसी वैल्यू वेरिएबल की, वेरिएबल की ऐसी वैल्यू जो इसको जीरो बना दे। अगर मैं इसको, इस पूरे polynomial को, पूरी इक्वेशन को ऐसे लिख सकता हूं five x minus ten is equal to zero, और x की अगर मैं यहाँ पे दो पुट कर देता हूँ वैल्यू, तो five into two ten minus ten is equal to ton टना टन जीरो, क्या हो गया, जीरो हो गया जी। तो x की ऐसी वैल्यू जो पूरे पूरी इक्वेशन को left hand side is equal to right hand side कर दे, उसको क्या कहते हैं हम, जीरोज कहते हैं। और जिसकी जितनी डिग्री उसके उतने ही जीरोज। अब देखो, अब हमें तीन बातें क्लियर हो रही हैं, तीन बातें कि अगर हमें जीरोज पर पता है कि उसके कितने हैं तो उसे की डिग्री पता है, डिग्री पता है तो लीनियर, मतलब कि कौन सी है वो, लीनियर है, क्वाड्रेटिक है, क्यूबिक है, हमें बिल्कुल अच्छे से सब कुछ पता है। तो अगर जीरो एक है, दो है, तीन है जीरो, तो हमारी लीनियर, क्यूबिक, क्वाड्रेटिक और क्यूबिक हो जाएगी। अब देखते हैं, अब देखते हैं हम, हमारा जो इस एक्सरसाइज में और जो ये टॉपिक है ये सारा का सारा क्वाड्रेटिक इक्वेशन के ऊपर है। अब दो बातें आपको बताता हूँ। अगर मैं एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन लिखना चाहूँ तो वो क्या होगी, A x square plus B x plus C. अब आप सोच रहे होगे कि ये कहाँ से आ गई। हमारे पास हर एक तरीके के क्वेश्चन होया या कुछ और भी चीज़ें हुई, उनको एक्सप्रेस करने के लिए कुछ ना कुछ जनरल नोटेशन होती है। जनरल नोटेशन का मतलब कि अगर हमें कोई कह दे कि लीनियर इक्वेशन लिखिए वन वेरिएबल की, तो हम क्या लिखेंगे, A x plus B is equal to zero. और अगर कोई हमें कह दे कि एक लीनियर इक्वेशन लिखिए टू वेरिएबल की, तो हम लिखेंगे A x plus B y plus C is equal to zero. ये क्या है, ये है जी एक जनरल नोटेशन, मतलब कि जनरली दिखाने के लिए किसी भी चीज़ को, ये टू वेरिएबल है और ये उसकी जनरल इक्वेशन है। ऐसे ही हमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन को जनरली शो करने के लिए इस तरीके से दिखाना होता है, इज इक्वल टू जीरो। अब देखिए हमारे पास क्या क्या है। ए क्या होता है, ए है कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब कोफिशिएंट का मतलब क्या होता है, कोफिशिएंट का मतलब होता है कि जो जिसका भी हमें कोफिशिएंट पूछ लिया जाए उसके मल्टीप्लाई में जो प्रेजेंट है वो उसका कोफिशिएंट हो जाएगा। अगर कोई मेरे से ये कहे कि जैसे कि हम दो तीन टर्म लिख लेते हैं कि five x square plus seven is equal to zero, मैंने दूसरी लिखी है minus two x square plus three x plus seven is equal to zero, तीसरी लिखी है कि minus three x square plus thirty three x is equal to zero. अब ये तीन एग्जाम्पल मैंने ले लिए, यहाँ से क्लियर करेंगे बिल्कुल आसानी से, बिल्कुल चुटकियों का टॉपिक है कि कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर को हम क्या कहते हैं, ए। तो यहाँ देखिए इसके गुणा में कौन प्रेजेंट है, मैं यहाँ से इसको भी माइनस कर खत्म कर देता हूँ। यहाँ पे एक्स स्क्वायर देखिए, तो जो एक्स स्क्वायर है उसके गुणा में जो होगा ना उसको हम क्या कहते हैं, कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, मतलब कि ए कहेंगे। तो इसके लिए ए कितना है, फाइव, चलो ठीक है जी, तो यहां भी हम देखेंगे तो एक्स स्क्वायर के गुणा में कौन है, एक्स स्क्वायर के गुणा में है माइनस टू, तो इसको क्या कहूंगा मैं, ए। ठीक है, अब यहां देखिए, यहां भी एक्स स्क्वायर है और इसके गुणा में क्या है जी, थोड़ा सा ध्यान से फोकस करेंगे तो माइनस तो है, तो एक तो सबकी गुणा में होगा जनाब, अगर एक सबकी गुणा में है ना तो यहाँ एक तो होगा ही होगा, और उसके साथ क्या है माइनस, और ये क्या हो गया हमारा ए। यहाँ भी हमने तीन इक्वेशन में अलग अलग तरीके से देख लिया कि हमारा ए क्या होता है। ए होता है एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट। अगर कुछ नहीं दिखाई दे रहा है तो वो कितना होगा, एक। अगर वो नंबर प्रेजेंट है तब दूसरे तरीके से बताऊंगा आपको। एक्स का कोफिशिएंट क्या कहलाएगा जी, बी। ठीक है, तो पहले यहां देखिए सिंपली, यहां एक्स के गुणा में कौन है, एक्स को एक्स के मल्टीप्लाई में कौन है, थ्री, तो इसको यहां पे क्या कह दूंगा मैं, बी कह दूंगा। यहां कितना है जी, थर्टी थ्री, तो ये भी हमारा क्या है, बी। चलो चलो, अब ध्यान देने वाली बात, जबरदस्त शानदार मजेदार बात क्या है कि यहां पूछ लिया जाए कि आपसे बी कितना है, तो कैसे फाइंड आउट करोगे आपकी यहां पे बी कितना है। बहुत ही शानदार टॉपिक है। क्या मतलब है, अब यहां पे x के साथ कोई मल्टीप्लाई में है बंदा, और वो कौन है, b, और x वाली टर्म तो है ही नहीं यहाँ पे, गायब है। तो किसने गायब कर दिया, b ने उसको गायब कर दिया। मतलब b एक ऐसी वैल्यू है, ऐसी जबरदस्त वैल्यू है b कि उसने उसको मिस्टर इंडिया बना दिया, अनिल कपूर वाला मिस्टर इंडिया, क्या कर दिया इसको, गायब कर दिया। वो कैसे उसको गायब कर सकता है जब b कितना हो, जीरो। क्यों क्यों क्यों? क्योंकि बी एक्स इसके सम में होगा, और कोई किसी के जोड़ में सम में अगर कुछ नंबर है तो जीरो कैसे खत्म कैसे हो सकता है जब वो जीरो हो जाए। तो ये जीरो कैसे हो सकता है, एक्स तो जीरो होगा नहीं जनाब, ध्यान दीजिए जनाब कि फाइव एक्स स्क्वेयर है तो फाइव एक्स अगर जीरो हो जाता तो एक्स यहाँ भी जीरो होना चाहिए, लेकिन एक्स तो है, एक्स तो वेरिएबल है, वो तो जीरो होगा, तो हमें बाद में पता लगा कि जीरो है या वन है कितना है, लेकिन यहाँ पे उसको बी ने ही जीरो किया है, तो इस इसके लिए बी कितना है, जीरो। अब देख लीजिए हमें बी का भी पता लग गया। अब ध्यान दीजिए सी क्या है, सी कांस्टेंट टर्म है, कांस्टेंट टर्म। अब दो बातें आ गई, एक वर्ड आया है जी आपके पास, आपके सामने क्या आया है, टर्म, एक वर्ड आया है टर्म, टर्म, टर्म। तो टर्म का क्या मतलब होगा, टर्म होता है एक पद, पद मतलब कि स्थान भी कह सकते हैं भाई। नॉर्मली कहेंगे वो किस पद पे, वो कितना बड़ा के सब लाग रहा है, तो हम किस पद पे हैं तो वो हमारा क्या बताएगा, पद कैसे डिसाइड होता है। अगर किसी भी दो नंबर के बीच में प्लस माइनस अगर कुछ नंबर है ना, तो वो डिसाइड करेंगे कि कितने पद हैं। जैसे कि हमारे पास इस टर्म में, इस इस इक्वेशन में तीन है, एक दो और तीन।
अब मैंने क्यों कहा कि कई बार बच्चे कह देते हैं कि इसको कह देंगे कांस्टेंट नंबर, नहीं नहीं जी नहीं जनाब, कांस्टेंट नंबर तो ये भी था, कांस्टेंट नंबर तो ये माइनस टू भी था, माइनस वन भी था, थर्टी थ्री भी था, थ्री भी था, सेवन भी है, सब कांस्टेंट नंबर हैं, लेकिन ये कांस्टेंट नंबर है ही नहीं। ये एक ऐसी टर्म है जिसमें वेरिएबल नहीं है। ठीक है जनाब, तो यहाँ पे, यहाँ पे कौन है वो सेवन, तो ये कितना हो जाएगा सी। यहाँ पे कितना है वो हमने सेवन ले रखा है, तो यहाँ पे कितना हो गया सी, और यहाँ पे तो है ही नहीं, तो यहाँ पे सी कितना हो गया जीरो। तो पहले तो हमें पता होना कि ये जीरोज क्या होते हैं, फिर हमें पता होना चाहिए कि ए बी सी क्या होते हैं, और अब हम किसका जीरोज का और इनके बीच का रिलेशन फाइंड आउट करेंगे कि रिलेशन होता क्या है। तो रिलेशन के बीच में अब हमें पता तो लगा कि एक जनरल नोटेशन क्या होती है। जनरल नोटेशन होती है A x square plus B x plus C is equal to zero. अब ये बात बताइए कि इसकी डिग्री कितनी है, इसकी डिग्री है टू, इस भाई साहब की डिग्री कितनी है टू। अगर जिसकी डिग्री टू है, जिसकी डिग्री टू है तो उसको हम क्या लिखेंगे, उसको हम लिखेंगे, पहले तो लिख लीजिए कि A x square plus B x plus C is equal to zero. इसकी डिग्री है टू और जिसकी जितनी डिग्री उसके उतने ही जीरोज, इसकी डिग्री दो तो इसके जीरोज भी दो। अगर जीरो जिसके दो हैं तो अब देखो भाई मेरी मर्जी में उनको कुछ भी मानूं, तो mathematics जो टेंथ क्लास में जिसने लिखा उसने इसको रिप्रेजेंट किया कि मैं पहले को मानूंगा अल्फा और दूसरे को मानूंगा बीटा। भाई मेरी मर्जी, अगर उसको मैं किसी और नंबर से रिप्रेजेंट कर देता, पी और क्यू से कर देता, तो बुक में अगर कर देता तो कर देता भाई, खत्म थी बात, मेरी मर्जी होगी, अपनी मर्जी पे चलेगा, अपनी मर्जी, अपना टसन, अपना गुड़गांव, वो गाना सुना है ना, उसमें वही बात है। तो A x square plus B x plus C is equal to zero, और इसके ये हमने क्या मान लिए, अल्फा और बीटा दो जीरोज मान लिए, ये कितने हैं, टू हैं, तो टू जीरोज हैं जी मान लिए, ठीक है। अब इनके और इसके बीच में जो रिलेशन होगा ना, हमने उसी को लिखना है, और वो क्या है, क्या कहा है कि sum of zeros is equal to, sum of zeros is equal to minus, लिख लीजिए coefficient of x square divide coefficient of, नहीं coefficient of x divide coefficient of x square. अब देखिए, अब देखिए मुद्दा क्या आ गया, मुद्दा आ गया, मुद्दा आ गया, मुद्दा आ गया सम ऑफ जीरोज, और सम क्या है, alpha plus beta minus coefficient of x कितना है, एक्स के गुणा में कौन है, बी, और एक्स स्क्वायर के गुणा में कौन है, ए। तो पहली रिलेशन। अब क्योंकि इसके ऊपर ही क्वेश्चन है तो मैं इसको साइड में लिख लेता हूं, कि alpha, alpha plus beta is equal to minus b by a. तो एक तो हमने लिख लिया, नोट कर सकते हैं आप इसको, क्या है, क्या है, ध्यान से देखिए, ध्यान से कि सम ऑफ जीरोज, यहाँ ध्यान दीजिए, sum of zeros is equal to minus coefficient of x upon minus coefficient of upon coefficient of x square, मतलब, मतलब कि x alpha plus beta is equal to minus b upon a. अब दूसरा देख लीजिए, दूसरा रिलेशन क्या है। अब इसके ऊपर इतने जबरदस्त क्वेश्चन बनाए हैं ना, आपको टेंथ क्लास में नहीं मिलेंगे, लेकिन आप कभी भी एनडीए वगैरह दोगे ना, इसके ऊपर इतने जबरदस्त क्वेश्चन है। दूसरा क्या है, product of zeros, product of zeros, वो क्या होगा, वो होगा कोफिशिएंट ऑफ, कोफिशिएंट नहीं, कोफिशिएंट नहीं, constant term, constant term upon coefficient of x square. अब देख लीजिए प्रोडक्ट का मतलब क्या होगा, प्रोडक्ट का मतलब होगा इन दोनों की गुणा, और गुणा का मतलब क्या होगा, alpha into beta is equal to constant term, शानदार सी और ये शानदार ए लिखते हुए। तो दूसरी रिलेशन क्या होगी, दूसरी रिलेशन होगी कि alpha into beta is equal to क्या होगी, सी बाई ए। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो ये हमारी प्रॉपर्टी है जो एक्सरसाइज के फर्स्ट क्वेश्चन में यूज हो गई है पूरी की पूरी, और इसी के ऊपर पहला का पहला क्वेश्चन है। अब इसके ऊपर, इसके ऊपर हम क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन कैसे है। अब क्वेश्चन को समझने के लिए ना एक जबरदस्त बात पहले सीखनी पड़ेगी। वो क्या होगी, वो होगा कि हम किसी क्वाड्रेटिक इक्वेशन के जीरोज कैसे निकाल सकते हैं। तो एक एग्जाम्पल है हमारा, मैं उस एग्जाम्पल के साथ आपको सिखाना चाहूंगा। यहाँ पे एग्जाम्पल है x square plus seven x plus ten is equal to zero. Question में लिखा है, क्वेश्चन में कहा है, क्वेश्चन में कहा है कि इसके जीरोज निकालो और रिलेशन को वेरीफाई करो। ये जीरोज हैं और ये उनका रिलेशन है। ओके, तो एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन के जीरोज हम कैसे निकालेंगे वो देखते हैं। ये हमारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। अब पहले ना हम आपको दो तीन चीजें लिख लेते हैं। पहले हमें पता होना चाहिए ए, बी और सी। ए क्या होगा, ए होता है, ए होता है, होता है एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, एक्स के गुणा में कौन है यहाँ पे, वन, माइनस बी नहीं है तो वन होगा, कोमा। बी होता है एक्स का कोफिशिएंट, तो एक्स के गुणा में कौन है यहाँ पे, सात हो गया, और सी होता है कांस्टेंट टर्म, तो वो कितना हो गया, दस हो गया। तो हमारे पास क्या आया, हमारे पास आया जी ए, बी और सी, तो तीन नंबर आ गए। अब देखो दो तीन बातें आपको बिल्कुल अच्छे से क्लियर करना चाहूंगा मैं। अगर x into y is equal to zero है, आप इसका सॉल्यूशन ईट एंड ट्रायल मेथड से निकाल सकते हैं, बहुत ही आसान तरीका नहीं होगा, तो इसलिए हमें कुछ दूसरा तरीका अपनाना पड़ता है। वो तरीका क्या है कि मैं इसको दो नंबर की मल्टीप्लिकेशन में दिखा दूंगा, मतलब कि इसके फैक्टर कर दूंगा दो नंबर, जैसे कि एक्स और वाई। अब उससे क्या होगा, उससे एक बात क्लियर होगी कि जब मैंने इसके फैक्टर किए तो कोई दो नंबर आएंगे, और कभी भी किसी दो नंबर की मल्टीप्लिकेशन अगर जीरो के इक्वल है तो या तो ये जीरो है या फिर ये जीरो है। क्यों? अगर मैं पाँच के गुना में ऐसा क्या नंबर करूं कि जीरो हो जाए तो जीरो ही करना पड़ेगा। और या फिर ऐसा हो सकता है कि जीरो मल्टीप्लाई जीरो वो भी जीरो, तभी तो मैं इसके जो फैक्टर होंगे उनको जीरो के इक्वल पुट करके एक्स की वैल्यू निकाल दूंगा कि कौन बंदा जो इनको जीरो कर रहा है। अब थोड़ा सा आगे और फिर उस चीज को अच्छे से समझेंगे, पहले उन फैक्टर बनाने का तरीका समझते हैं हम। ये नाइन्थ क्लास में भी था और अभी भी सीखेंगे। फैक्टर बनाने में क्या होगा, फैक्टर बनाने में आपको ऐसे नंबर ढूंढने पड़ेंगे जिनका सम बी होना चाहिए और प्रोडक्ट ए मल्टीप्लाई सी होनी चाहिए। क्या पूछा जा रहा है जी आपसे? बहुत शानदार तरीके से पूछ लिया कि सम तो कितना होना चाहिए, बी होना चाहिए, और प्रोडक्ट क्या होनी चाहिए, ए सी। ऐसे दो नंबर ढूंढने आपको। तो बी यहाँ पे कितना है, सेवन, और ए कितना है, वन, और सी कितना है, टेन। देखिए भाई, अब ऐसे नंबर बताओ, ऐसे नंबर बताओ, ऐसे नंबर बताओ कि जिनका सम सात हो और जिनकी प्रोडक्ट दस हो। तो इजी है, क्या है ऐसे दो नंबर, फाइव और टू, फाइव और टू। अब देखिए, अब जब मैं इसके फैक्टर बना रहा हूं ना, तो मैंने क्या देख लिया कि वाई वाई यहाँ पे जो सम है वो तो ये होना चाहिए, प्रोडक्ट ये होना चाहिए। तो इसे मिला क्या मेरे को, मिला जनाब ये कि अब मैं इसको क्या लिखूंगा, एक्स स्क्वायर, सात एक्स को स्प्लिट कर लूंगा किसमें, five x plus two x और प्लस टेन में स्प्लिट कर लूंगा, इज इक्वल टू जीरो। अब देखो यहाँ पे जो गौर करने वाली बातें हैं ना, वो जो बच्चे ध्यान दीजिए एक बार, जिसको बच्चे मिस कर देते हैं वो क्या है, वो क्या है कि जो ये फाइव और जो ये टू दो नंबर आए हैं ना, वो पता नहीं सोचते कि ये हैं क्या। ये हैं इस नंबर की स्प्लिट फॉर्म। मैंने सेवन एक्स को ही लिखा है, फाइव एक्स और टू एक्स। अब इसके जब मैं फर्स्ट एक्सरसाइज के पहला क्वेश्चन कराऊंगा ना, उसमें हर एक क्वेश्चन में इसमें अलग अलग बातें निकल के आएंगी, छोटी छोटी, मैं वहीं पे आपको क्लियर करूंगा हर एक क्वेश्चन के साथ। जरूर से जरूर वो वीडियो भी देखना कि आपको अच्छे से क्लियर हो। यहाँ पे ध्यान दीजिए, मैंने सेवन को ही लिखा है, फाइव और टू, तो मैं इसलिए इसी तरीके से तो लिख सकता हूँ, पाँच और दो कितने होते हैं, सात होते हैं। अब ऐसा लिखने से मेरे को मिला क्या, मिला ऐसा कि अब मैं यहाँ से अगर कुछ कॉमन लूंगा ना और यहाँ से कुछ कॉमन लूंगा तो वो जो अंदर जो बचेगा ना वो सेम नंबर बचेगा। जैसे देख लीजिए कैसे जी कैसे, यहाँ पे कॉमन लेने वाली बात क्या है, यहाँ भी x है और यहाँ भी x है, तो मैंने क्या कॉमन ले लिया, x कॉमन ले लिया। यहाँ एक पावर कम होगी तो कितना बच गया x, और यहाँ x खत्म हो गया तो कितना बच गया पाँच। अब एक बात मैं आपको बताना चाहूंगा कि कॉमन लेने का मतलब क्या है। जैसे कि ये ही था एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स, कॉमन लेने का मतलब है जी कि x से ही मल्टीप्लाई किया और x से ही डिवाइड किया। इससे क्या होगा, इससे होगा कि यह कि मैं इसको भी x से डिवाइड करूंगा और इसको भी, तो एक्स स्क्वायर के भी x के में डिवाइड किया और फाइव एक्स के भी x से डिवाइड किया, तो x से x कैंसिल, x से एक पावर कैंसिल, तो x इंटू अंदर क्या बचा x प्लस फाइव। तो मैंने यहाँ से जब x कॉमन लिया तो यहाँ कितना बचा x प्लस फाइव, और यहाँ से भी क्या कॉमन लिया, दो कॉमन लिया, तो अंदर कितना बच गया x प्लस फाइव और इज इक्वल टू कितना हो गया जीरो। अब ये रीजन इससे क्या मिला मेरे को, इससे ये मिला कि जब मेरे को ये एक टर्म मिली और ये एक टर्म मिली, अब दो टर्म होगी, अब इनमें भी एक सेम नंबर आया, कौन, x plus five x plus five, मैंने उस x प्लस फाइव बंदे को ही कॉमन ले लिया। अब देखो मेरे पास टर्म थी, एक ये थी, ध्यान दीजिए ध्यान दीजिए, एक ये थी और एक ये थी। अगर मैंने यहाँ से x प्लस फाइव कॉमन ले लिया तो यहाँ ये तो चला गया, क्या बच गया x, और यहाँ x प्लस फाइव कॉमन ले लिया तो क्या बच गया प्लस का टू इज इक्वल टू जीरो. और जो मैंने आपको बात समझाई थी ना, क्या समझाई थी, क्या समझाई थी जी, मैंने समझाया था आपको कि अगर मेरे पास कभी भी कभी भी कभी भी ध्यान दीजिए, कभी भी अगर दो नंबर की मल्टीप्लिकेशन अगर जीरो हो जाए, क्या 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 क्या, अगर कभी भी किसी दो नंबर की मल्टीप्लिकेशन अगर जीरो हो जाए तो या तो ये जीरो या ये जीरो या दोनों ही जीरो है, तो मैं इसको भी जीरो पुट कर लूंगा और इसको भी जीरो पुट कर लूंगा। अब क्या मिलेगा मेरे को, पहला केस लिया मैंने कि x plus five is equal to zero और x ये फाइव इस साइड प्लस का उस साइड जाएगा तो किसमें होगा माइनस में। अब देखो ये बात कंफर्म नहीं होती कि उस साइड और इस साइड का मतलब क्या है, तो मैं आपको ये बात बताता हूँ, इस साइड और उस साइड का मतलब लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड का क्या मतलब है। अगर मैंने कभी भी इज इक्वल टू का निशान यूज किया तो मेरा दायां हाथ कौन सा है ये, और बायां कौन सा है ये, मतलब राइट ये है लेफ्ट ये है, तो राइट साइड वाले को क्या कहूंगा मैं, राइट हैंड साइड, और लेफ्ट साइड को क्या कहूंगा, लेफ्ट हैंड साइड। अब जब कभी भी, अब जब कभी भी नंबर राइट हैंड साइड में प्लस है और आपको उस प्लस से उठा के लेके आ रहे हो तो माइनस में होगा, और माइनस से लेके जा रहे हो तो प्लस होगा, मल्टीप्लाई से लेके जा रहे हो तो डिवाइड होगा, और डिवाइड से उठा के लेके आ रहे हो तो मल्टीप्लाई होगा। समझ गए? जैसे कि मेरे पास यही था x प्लस फाइव था, ध्यान दीजिए x प्लस फाइव था, तो अगर फाइव प्लस में उस साइड जाएगा किसमें होगा माइनस में, और अगर five x is equal to three होता है और ये फाइव मल्टीप्लाई में उस साइड जाए किसमें हो जाएगा डिवाइड में।
ये बातें आपको देखनी है। तो एक तो वैल्यू आ गई जी, एक, एक वैल्यू आ गई कि x की अगर वैल्यू माइनस पाँच है तो इसको जीरो कर देगी। दूसरी वैल्यू क्या है कि x plus two is equal to zero और x is equal to कितना हो गया, माइनस टू। अब देखो हम जीरो को, जीरो जो क्या कह रहे हैं, जीरो जो कह रहे हैं, एक को तो मान लेते हैं हम अल्फा, दूसरे को क्या मान लिया हमने, बीटा। अब इससे क्या फर्क पड़ा, हमें पता लग गया कि भाई कौन अल्फा है कौन बीटा, ठीक है। तो अब दो बार इसको ध्यान से देखिए कि सबसे पहले तो मेरे को बताना चाहिए कि ए क्या है, ए एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, बी क्या है एक्स का कोफिशिएंट, सी क्या है कांस्टेंट टर्म। ओके, अब हमारे पास ऐसे दो नंबर ढूंढने हैं जिनका सम तो क्या हो, बी मतलब कि सात हो, प्रोडक्ट क्या हो मतलब कि ए सी हो, वो कितना होना चाहिए दस। अब ऐसे नंबर हमें मिल गए कि वो कौन से मिले, पाँच और दो मिल गए, पाँच और दो मिल गए तो हमने क्या लिख दिया, सेवन एक्स को ही स्प्लिट कर लिया, ये लिख दिया जी। पहले दो नंबर से कुछ कॉमन ले लेंगे, ऐसा नंबर ढूंढो जो पीछे से कॉमन लेने के बाद वही नंबर बचे। अब हमारे पास दो नई टर्म आ गई, दो नई टर्म से हम ये कॉमन ले लिया, ये बच गया। अब क्या फ़ायदा हुआ, ये दोनों की गुणा किसके इक्वल है, जीरो के, तो ये तो ये, ये जीरो है या ये जीरो, हम दोनों ही जीरो पुट कर लेते हैं। स्वाहा, x plus five is equal to zero, x plus five इस साइड इस साइड जाके माइनस का, तो हम अल्फा कितना हो गया हमारा minus five, x plus two is equal to zero, तो एक्स कितना हो गया माइनस टू, ठीक है। अब देखो अब हमें क्या करना है, मैं यहाँ से थोड़ा इरेज कर लेता हूँ। हमें वेरीफाई करना है कि alpha plus beta is equal to minus two, minus b by two. तो पहले तो हम अल्फा प्लस बीटा निकालते हैं। अल्फा कितना है माइनस फाइव, बीटा कितना है माइनस टू, तो कितना आ गया माइनस सेवन, ठीक है। और माइनस बी कितना है सेवन और ए कितना है वन। क्या ये दोनों बातें इक्वल नहीं है? बिल्कुल है जी। तो पहली बात तो हमारी वेरीफाई होगी कि sum of zero is equal to minus b by a. दूसरी बात क्या है, अल्फा इंटू बीटा, अल्फा कितना है माइनस फाइव, बीटा कितना है माइनस टू, और माइनस माइनस क्या होती है, अगर माइनस माइनस मल्टीप्लाई में तब प्लस होती है। कई बच्चे क्या करेंगे कि माइनस माइनस में लिखा हुआ था, ऐसे लिखा हुआ था माइनस फाइव माइनस टू और सेवन लिख देंगे। अरे भाई ये माइनस माइनस दो नंबर माइनस में है, मतलब कि सब्ट्रैक्शन में है, यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन में है। अगर मल्टीप्लीकेशन में तो होंगे तो ही क्या होंगे, वो माइनस माइनस की मल्टीप्लीकेशन जीरो होती है जी। तो माइनस माइनस मल्टीप्लाई कितना हो गया प्लस, और पांच दूनी कितना हो गया दस। और अगर मैं इसकी बात लिखूँ तो कितना हो गया वो सी बाई ए, और सी कितना था इस क्वेश्चन के लिए दस, और ए कितना था एक। तो हमारा क्वेश्चन यहाँ पे सॉर्ट आउट हो जाता है।
अगर इससे थोड़ा सा एडवांस हम कोशिश करें, इससे एक क्वेश्चन और है, अगर आप एक क्वेश्चन और सीख लें तो एक्सरसाइज का पहला क्वेश्चन और दूसरा क्वेश्चन आपको समझने में बिल्कुल भी तकलीफ नहीं होगी। जैसे बोलता है ना डॉक्टर की इंजेक्शन लगेगा बिल्कुल पता भी नहीं लगेगा, तो कई बार तो सच में होता है, लेकिन कई बार तो सच में दर्द भी होता है, तो वो बात अलग है। लेकिन ये टॉपिक है ना यहाँ पे बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तो नेक्स्ट टॉपिक क्या है, नेक्स्ट टॉपिक है हमारा, अगर हमें रूट दे दें, अगर हमें क्या दे दें, रूट दे दें, तो बताइए क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या होगी। चलिए क्या दे दिया आपको, आपको गिवन कर दिया अल्फा एंड बीटा, आपको गिवन कर दिया कि अल्फा भी है और बीटा भी गिवन दे, बस दे दिया, ले ये ले लो और यू बना के दे दो, मतलब आप तो रोटी दे दी, चून दे दिया, रोटी बना के देनी है। तो क्या, क्या निकालना होगा हमें। देखो अब एक बात है, अगर मेरे को देखो ये है ना, ये बातें मैं जो कहूँ कह रहा हूँ अभी वो बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या कि अगर मेरे को अल्फा और बीटा पता लग जाए तो मेरे को क्या पता लग गया, बी अपॉन ए और सी अपॉन ए पता लग गया, ठीक है जी। अब देखो अगर मेरे पास एक general equation a x square plus b x plus c is equal to zero, ये मेरी एक जनरल इक्वेशन है किसकी, क्वाड्रेटिक इक्वेशन की। और अगर मैं इस, अगर मैं, अगर मैं इसको बोथ साइड ए से डिवाइड कर दूं, पूरी इक्वेशन को किससे डिवाइड कर दिया मैंने, ए से, मतलब कि इसके भी डिवीजन में ए जाएगा, इसके भी, हर एक टर्म के नीचे क्या आएगा, ए आएगा। चलो मतलब कि अगर मैं a x square upon a लिखूं plus b x square upon a लिखूं प्लस सी अपॉन ए लिखूं is equal to zero upon a कितना होगा, जीरो। ए से ए कट गया, कितना बचा, एक्स स्क्वायर। कितना बचा जी, कितना बचा, एक्स स्क्वायर। और यहाँ, यहाँ अब इसके दो डंडे हैं, इनको मैं ऐसे तोड़ दूं, मतलब कि अगर माइनस मल्टीप्लाई माइनस है तो क्या हो जाता है, प्लस, और प्लस को तोड़ के क्या लिख सकता हूँ, माइनस इंटू माइनस। तो मैंने एक माइनस तो अंदर ले लिया, एक माइनस कहाँ रख दिया, माइनस बी अपॉन ए के साथ, और साथ में क्या लिख दिया, ओह यहाँ पे सॉरी, यहाँ पे कितना था, एक्स, प्लस में कितना लिख दिया, सी अपॉन ए। अब बात बताओ ये क्या आ गया हमारा, ये हो गया अल्फा प्लस बीटा, और ये क्या हो गया, alpha into beta is equal to zero. ध्यान से देखो अब सिस्टम क्या है, सिस्टम क्या है कि अगर आपको रूट दे दे तो उनका जोड़ कितना होगा, माइनस बी अपॉन ए होगा, minus b upon a, minus b upon a है तो अल्फा प्लस बीटा मैं क्या कहाँ लिखूंगा, मेरे को अगर रूट दे दो मैं क्या लिखूंगा, x square minus sum of root into x plus product of root, सीधा सीधा। अब इसके ऊपर क्वेश्चन क्या दिए जाएंगे, क्वेश्चन देखो कैसे दिए जाएंगे। क्वेश्चन आपको बोला कि भाई मैं आपको दो रूट दे रहा हूं, एक है माइनस टू और दूसरा है थ्री।
और ऐसी इक्वेशन बताओ जिसके ये रूट है। तो बस मेरे को क्या करना है, मेरे को करना इतना ही है कि एक्स स्क्वायर माइनस, यहाँ पे क्या लिखना है, यहाँ पे लिखना है सम ऑफ रूट्स। क्या लिखना है, सम ऑफ रूट्स, या इनको क्या बोलते हैं हमें, जीरोज बोलते हैं। गुणा में क्या लिखना है, एक्स और प्लस क्या लिखेंगे हम, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स। ठीक है, अब देखो x square minus product sum of root कितना हो गया, प्लस के थ्री है माइनस के टू, प्लस के थ्री माइनस के two into x plus product of root plus के थ्री और मल्टीप्लाई में क्या है माइनस के टू कर दो, x square three minus two minus one और इसके साथ मल्टीप्लाई करूंगा तो माइनस हो जाएगा, कितना आया ना three minus two plus one और माइनस के साथ मल्टीप्लाई करूंगा कितना आएगा minus three into minus two कितना आएगा माइनस सिक्स और प्लस माइनस की मल्टीप्लीकेशन फिर बाद में क्या हो जाएगी माइनस, और ये मेरे पास क्या आ गई क्वाड्रेटिक polynomial आ गया, और इज इक्वल टू लगा दूंगा तो जीरो हो जाएगा। तो हमें क्या पूछा था, हमें पूछा था कि एक ऐसा क्वाड्रेटिक polynomial बताओ जिसके रूट क्या है माइनस टू और प्लस थ्री है। तो इजीली हमें क्या लिखना है एक्स स्क्वायर। अब लिख सकते हैं आप, ये, ये जो फॉर्मूला है ये फॉर्मूला ही क्रिएट हो गया, फॉर्मूला कहीं से अलग से क्रिएट नहीं हो रहा है जी, फॉर्मूला कहीं भी ऐसा नहीं है कि कहीं मिला पड़ा मिला है, लिखते हैं हमेशा, बनाते हैं, क्रिएट करते हैं। क्या लिखना है एक्स स्क्वायर माइनस, यहाँ क्या लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे sum of zeros into x plus में यहाँ क्या लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे प्रोडक्ट ऑफ जीरोज, बस खत्म। ये हमारा किसका 2.2 का सारा बेसिक है। पहला बेसिक क्या है कि सम ऑफ रूट कितना होता है minus b upon a, product of root कितना होता है सी अपॉन ए। दूसरा बेसिक क्या है कि हमें सम ऑफ रूट्स दे दिए जाएंगे, हमें इक्वेशन बतानी होगी, तो क्या लिखेंगे x square minus sum of roots into x plus में प्रोडक्ट ऑफ रूट्स इंटू, बस इंटू क्या प्रोडक्ट ऑफ रूट। इन दो बातों के ऊपर नेक्स्ट एक्सरसाइज है, उसके मैं कोशिश करूंगा कि एक वीडियो में तो नहीं आएगा क्योंकि एक ही क्वेश्चन के सात आठ पार्ट हैं, तो एक क्वेश्चन की एक बार वीडियो लेके आएंगे और एक क्वेश्चन की एक बार वीडियो लेके आएंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो जरूर से जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूले कि आपको वीडियो कैसी लग रही है। जय हिंद, जय भारत।